दोस्तों में इलेक्ट्रिक स्कूटर के वारे में हमें बात करें तो सबसे पेले हमारे दिमा में एक कोश्चेंज आता है कि यार इलेक्ट्रिक स्कूटर और पैट्रल स्कूटर दोनों इसके स्कूटर में होना चाहिए तो वो कितना अच्छा होता तो आज का वीडियो उससी इंट्रेस्टिंग मतलब बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला इस वीडियो में हम कम्प्लेटली बात करने वाले है कौन-कौन सी पैटल स्कूटर को हामें आप रिचो एलेक्ट्रिक एंड पैटल दोनों में कर सकते हैं तो इन वान में आप इसमें यूज कर सकते हो किसे इसका प्रोसेस होने वाला है पूरा इटेल एंड पूरा इंफर्मेशन आपको इस वीडियो में मिलने वाला तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना इस वीडियो को देखने के बात को और कोई वीडियो यई किटि जो होने वाला है और पेट्रों के स्कूर्टर को आप जो पूरा मीटेन इंडिया होने वाला है योड़ कशोटर को आप प्रेंडर्टिक पर्ट्रल ये यूज कर सकते हो petrol scooter को आप जो है conversion कर सकते हो convert कर सकते हो petrol and electric में तो यह तो confirm है और दोस्तों यह kit जो है ARI का आप पर जो approval case हैं किया है and only for ARI approval होने के बाद यह इंडिया में देखने को मिलने वाला है इसका फाइदा दोस्तों यह कि ARI approval होने के बाद आपको कुछ problem वगर नहीं आता and अच्छी तरह से आप जो government के तरफ से आप जो देखा जाता है उसके बाद यह approval होता है तो approval होने के बाद आपको आप जो इंडिया में देखने को मिल जाएगा and काफी electric scooter में यह conversion kit होने वाला है available तो बात करते इसके process के बारे में कि कैसे इसमाव पर जो process होने वाला है and कौन-कौन से model पर यह process होने वाला है तो दोस्तो company का एक मकसद है कि आप जो काफी सारी petrol की scooter है उसमें आप जो conversion kit लागाने के बाद यह वो petrol में and electric में भी use हो जाएंगे तो बात करते process के बारे में process कैसे होने वाला है और कौन-कौन से electric scooter में, मतलब कौन-कौन से petrol के scooter में यह पर electric scooter वगेरा convert होने वाले है तो दोस्तो सभी मतलब बहुत सारी इसी petrol के scooter है इसका में नाम नहीं लेना चाहूंगा बहुत सारी आपको है पर market में कोई भी हो आपकी पूरा नहीं हो नीव हो तो आप पैट्रोल एंडर इसमें electric दोनों भी convert आप जोई कर सकते हो कोई भी आप पैट्रोल के scooter हो उसमें भी आप यह kit लगा सकते हो process की बात करें दोस्तों तो यहापर यह company के तरप से पैट्रोल स्कूटर में और कोई changes है आपको देखने को नहीं मिलेगे सिर्फ आपको boot space में जारा थोड़ी सी जगा होनी चाहिए उस boot space में वहापर जो इलितमास की battery वगएरा वो add करेंगे और उसके बाद यहापर जो power वगएरा देंगे और उसके बाद यहापर जो changing की बात करें और भी तो ज्यादा तरा आपको changing देखने को नहीं मिलेगे motor, batteries and controller हो गया वो आपको وैरेंग वगएरा एपको changing होने वाली है और लग बक पो सिर्फ पो सिर्फ 20 या 25 गंटे में यह आपकी इलेट स्कूटर कनवर्ट हो जाएगी बैटरीज का वारंटी मोटर का वारंटी वगरा कंट्रोल का वो सार आपको जैसे की न्यू इलेक्ट्र स्कूटर अप लेते हो वेसे प्रोसेस होने वाला है और यह राय अपरोबल होने के बाद आपको कुछ प्रब्लेमी नहीं आने हो गवर्मेंट की तरब से अच्छी तरसे उसको चीख किया जाता है और उसके बाद इंडिया में ऐपर जो अपलिबल होने वाला बढ़ेगा गईगा अपको फ्रोड़ा देना पड़ेगा दोस्तों इस वीडियो को जरू से जरू शेयर करना प्रेश जिनको यापर लगता है कि petrol में भी electric भी आना चाहिए तो इस वीडियो को उनको जरू शेयर करना मैं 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 जब आपको नेक्स वर इस अमेजिंग वीडियो के साथ, गो ग्रिन, गो अलेक्ट्रिक!